हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं अशोक और एक बार फिर से स्वागत है आप सब लोगों का हमारे YouTube channel A K official में। दोस्तों, एक बार फिर से मैं आपके लिए 80 शब्द प्रति मिनट hindi dictation लेके आया हूँ। दोस्तों, यह dictation Rajasthan high court, Vidhan Sabha, SSC, SSB, BSF, CRPF, CISF, NTPC, railway और भी बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह डिक्टेट की जाती है। दोस्तों, स्टेनो की तैयारी आप लोग घर बैठकर भी कर सकते हैं, इसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आप सब लोगों को मिल सके। तो दोस्तों चलिए अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उपाध्यक्ष महोदय कोमा, मैं निवेदन करना चाहता हूं कि सरकार को यह निश्चय करना चाहिए कि इस बिल का सही उपयोग किया जाएगा। विराम। पुलिस को डाक द्वारा मत देने का अधिकार दिया जा रहा है, वह सही है। विराम। वह अधिकार इससे पहले ही दिया जाना चाहिए था। विराम। लेकिन आजकल चुनावों में जो गड़बड़ी होती है उसको दूर करने के लिए सरकार को मूल अधिनियम में संशोधन करना चाहिए। विराम। माननीय सदस्य ने अभी कहा कि इस बिल पर ज़्यादा वाद विवाद नहीं होना चाहिए। विराम। लेकिन हम विरोधी दल के लोग जानते हैं कि जूता कहाँ काटता है। विराम। अगर कांग्रेस पार्टी चुनाव से पहले गद्दी छोड़ दे और सरकार में न रहे तब हम देखेंगे कि कांग्रेस को कितने वोट मिलते हैं। विराम। क्योंकि चुनाव के समय कांग्रेस पार्टी के हाथ में सरकार रहती है कोमा, इसलिए उसको इतने वोट मिल जाते हैं। विराम। मैंने मध्य प्रदेश में देखा है कि हमारे कुछ कर्मचारियों को आरोप लगाकर पकड़ लिया गया है विराम। इस संबंध में न्यायाधीश का निर्णय वहां की विधानसभा में पढ़कर सुनाया गया है विराम। पुलिस के वोट लेने के लिए ही यह बिल लाया गया है विराम। हमें डर लगता है कि पुलिस पर दबाव डाला जाएगा विराम। सरकार को यह बतला देना चाहिए कि ऐसा नहीं किया जाएगा विराम। यदि प्रारंभ में ही चोर चोर का शोर मचा दिया जाए तो चोर घर में नहीं घुसता है, क्योंकि वह जानता है कि लोग जागे हुए हैं विराम। हम अपना यह शक और चिंता इसलिए प्रकट कर रहे हैं ताकि सरकार इन बातों का ध्यान रखें और चुनाव में होने वाली गड़बड़ियों को रोकने की कोशिश करें विराम। यह जो छोटा सा बिल लाया गया है वह किसी विशेष मतलब से लाया गया है, जैसा कि विरोधी दल के अन्य माननीय सदस्यों ने कहा विराम। यह बिल किसी विशेष पार्टी के हित के लिए नहीं लाया गया है विराम। केवल अपने प्रदेश से बाहर काम करने वाले पुलिस के आदमियों को डाक द्वारा मत देने का अधिकार देने के लिए नहीं लाया गया है विराम। मैं निवेदन करना चाहता हूं कि अभी देश में वे स्थितियां पैदा नहीं हुई हैं जिनमें वह अपनी मत के अनुसार जिसको चाहे वोट दे सकें विराम। सदस्य ने कहा है कि मध्य प्रदेश के लोग जो नागालैंड में हैं, बेशक उनको यह अधिकार देना चाहिए विराम। लेकिन इसके साथ ही साथ यह भी कहा जाता है कि हमारे राज्य में पुलिस के लोग हैं विराम।
दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आप सब लोगों को मिल सकें।